अर्जुन ने कहा, कहते कभी हो योग को उत्तम, कभी संन्यास को। हे कृष्ण, निश्चय कर कहो वह एक जिससे श्रेय हो। संन्यास एवं योग दोनों मोक्षकारी है महा। संन्यास से पर कर्म योग महान हितकारी कहा। है नित्य संन्यासी न जिसमें द्वेष या इच्छा रही। तज द्वंद्व सुख से सर्व बंधन मुक्त होता है वही। है सांख्य योग विभिन्न कहते मूढ़ नहीं पंडित कहे। पाते उभय फल एक के जो पूर्ण साधन में रहे। पाते सुगति जो सांख्य का ज्ञानी कर्म योगी भी वही। जो सांख्य योग समान जाने तत्व पहचाने सही। निष्काम कर्म विहीन हो पाना कठिन संन्यास है। मुनि कर्म योगी शीघ्र करता ब्रह्म ही में वास है। जो योग युत है शुद्ध मन निज आत्मयुत देखे सभी। वह आत्म इंद्रिय जीत जन नहीं लिप्त करके कर्म भी। तत्वज्ञ समझे युक्त मैं करता न कुछ खाता हुआ। पाता निरखता सूंघता सुनता हुआ जाता हुआ। छूते वसोते सांस लेते छोड़ते या बोलते। वरते विषय में इंद्रिया दृग बंद करते खोलते। आसक्ति तज जो ब्रह्म अर्पण कर्म करता आप है। जैसे कमल को जल नहीं लगता उसे यूं पाप है। मन बुद्धि तन से और केवल इंद्रियों से भी कभी। तज संग योगी कर्म करते आत्मशोधन हित सभी। फल से सदैव विरक्त हो चिर शांति पाता युक्त है। फल कामना में सख्त हो बंधता सदैव अयुक्त है।
सब कर्म तज मन से जितेंद्रिय जीवधारी मोद से। बिन कुछ कराए या किए नवद्वारपुर में नित बसे। कर्तत्व कर्म न कर्म फल संयोग जगदीश्वर कभी। रचता नहीं अर्जुन सदैव स्वभाव करता है सभी। ईश्वर न लेता है किसी का पुण्य अथवा पाप ही। है ज्ञान माया से ढका यो जीव मोहित आप ही। पर दूर होता ज्ञान से जिनका हृदय अज्ञान है। करता प्रकाशित तत्व उनका ज्ञान सूर्य समान है। तन्निष्ठ तत्पर जो उसी में बुद्धि मन धरते वहीं। वे ज्ञान से निष्पाप होकर जन्म फिर लेते नहीं। विद्या विनय युत द्विज प्रपंच चाहे गयु गज श्वान है। सबके विषय में ज्ञानियों की दृष्टि एक समान है। जो जन रखे मन साम्य में वे जीत लेते जग यहीं। पर ब्रह्म समदर निर्दोष है यूँ ब्रह्म में वे सब कहीं। प्रिय वस्तु पाना प्रसंग अप्रिय पाना जो सुखहीन है। निर्मोह दृढ़मति ब्रह्म वेता ब्रह्म में लवलीन है। नहीं भोग विषया युक्त जो जन आत्म सुख पाता वही। वह ब्रह्मयुत अनुभव करे अक्षय महासुख नित्य ही। जो बाहरी संयोग से है योग दुख कारण सभी। है आदि उनका अंत उनमें विज्ञ नहीं रमते कभी। जो काम क्रोधा वेग सहता है मरण पर्यंत ही। संसार में योगी वही नर सुख सदा पाता वही। जो आत्मरत अंत सुखी है, ज्योति जिसमें व्याप्त है, वह युक्त ब्रह्म स्वरूप हो निर्वाण करता प्राप्त है। निष्पाप जो कर आत्म संयम द्वंद बुद्धि विहीन है, रत जीव हित में ब्रह्म में होते वही जन लीन है।
यति काम क्रोध विहीन जिनमें आत्मज्ञान प्रधान है। जीता जिन्होंने मन उन्हें सब और ही निर्वाण है। धर दृष्टि भ्रिकुटी मध्य में तज बाह्य विषयों को सभी। नित नासिकाचारी किए सम प्राण और अपान भी। वश में करे मन बुद्धि इंद्रिय मोक्ष में जो युक्त है। भय क्रोध इच्छा त्याग कर वह मुनि सदा ही मुक्त है। जाने मुझे तप यज्ञ भोक्ता लोक स्वामी नित्य ही। सब प्राणियों का मित्र जाने शांति पाता है वही। पांचवा अध्याय समाप्त हुआ। इसमें भगवान कृष्ण निष्काम कर्म को ही संन्यास बता रहे हैं और वह कह रहे हैं कि प्राणों को भ्रुकुटी में रखकर, प्राणों को भ्रुकुटी में रखने का मतलब यही है कि आप पूरी तरह से निष्काम में आप जब स्थित हो जाएंगे, आपका संसारिक कार्य करने में जरा सा भी स्वार्थ नहीं रह जाएगा, तब आपकी प्राण और अपान दोनों की गति आपकी बराबर हो जाती है और आप ईश्वर में स्थापित हो जाते हैं। यही कर्म संन्यास योग है, यही कर्म सबसे उत्तम है। इस कर्म का बंधन मनुष्य को नहीं होता और वो हमेशा हमेशा के लिए जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाता है। हरि ओम तत्सत।